क्लास 10 सीदे सी बोर्ड में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंस आपका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल पालमाई नॉलेज टू जीव में चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें और साथ ही बहला इकान को प्रेस करें आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पालेंगे लिए इस वीडियो में बोड की एक्जाम 2018 की संस्क्रिप्ट का कोश्चिन पेपर और इस वीडियो में आप देखने वाले हैं पूरे कोश्चिन पेपर को कि किस तरह के कोश्चिन पेपर बोड की एक्जाम में आते हैं और खास तोर पे संस्क्रिप्ट का पेपर काफी टाफ होता है और इस question paper को जरूर देखें पूरा जरूर देखें अब सो यह हमारे पास में set 4 है और code number 52 series है हमारे पास में tym code number लिखना है एंड यह जो code number इसे अपने answer sheet के first page पर जरूर लिखें सो क्रिपया जांच कर लें कि इस प्रशनबत्र में उठी के मुद्रित प्रेश्ट 15 है प्रशनबत्र के दाही ने हाथ की और दिये ए इस code number को चात्र उत्तर पुस्तिका के मुखे प्रेश्ट पर लिखें किरिपया जांच कर लें कि इस प्रशनबत्र में चोदा प्राश्ने हैं। कृफ़पी आ प्रश्नीा का उत्तर लिखना शुरू करने से पहले प्रश्ने का क्रमा काल अवश्य लिखें। इस प्रश्ण पत्र को पढ़ने के लिए 15 मिनिट का समय दिया गया है, प्रश्ण का वित्रण पुर्वान में 17 विजी किया जाएगा, 17 विजी सी साधी दस विजी तक छात्र केवल प्रश्ण पत्र को पढ़ेंगे और इस सब्धी के दौरानवे उत्तर पुस्तिका पर कोई उत्तर नहीं लिखेंगे, सेम इंडिस्टेक्शन से इंग्लिश, चले, क्वेश्ण पेपर को देखते हैं, संस्क्रिट का क्वेश्ण पेपर है, आपको टाइम मिलेगा तीन घंटे का, और अधिकता मांक आपको मिलेगा एट टे का, इसमें चार खंड है, खंड का गव और गर, इसमें निर्देश हैं, इस प्रश्ण पत्र में चार खंडें, और प्रतिक खंड की उत्तर एक ही जगह पर क्रम से लिखने होंगी, प्रश्ण पत्र के अंसार प्रश्ण सेंग्या अवश्य ही लिखने होंगी, सभी प्रश्ण पत्र संस्क्रिट में लिखिए, स्टार खंड होते हैं और इनिक्डो तीन और ये इसके प्रेश्न हैं Section 3 की First, Second आपको आप देख सकते हैं Question No.3 and Fourth और इसमें चौथा Section ये होता है इस अनुचेद के लिए उप्युक्त शीर्शक समिस्क्रिप्ट में दिखिए दो अंका आपको इसके लिए मिलेंगी Section B आपको मनजुशा में से दिये शब्दों की सायथा से इस पत्र को पूरा करना है इसके लिए आपको 5 अंक मिलेंगी और ये मनजुशा है क्यानकि इन मनजुशा में से शब्द लेकर आपको ये रिक्तस्तान भना है और इस चित्रुक की उपर पांच वाक्या आपको संस्क्रित में लिखना है और इस मंजुशा में से आप शब्द यूज कर सकते हैं और इस प्रशन में आपके सामने एक आप्शन है इस आप्शन में इस प्रशन को भी आप कर सकते हैं इन वाक्यों की साहिता से 5 संस्क्रित में वाक्य में एक अनुशित लिखना है खंड, घंड याने कि section C question number four question number five आप देख सकते हैं उच्छिप Question number five के क्र!ख.. घंड आप देख सकते हैं और question number घंड Question number 6. कह uy? इसके दो प्रैष्णन आप देख सकते हैं. कह ख, ग एन घ इसके 4 प्रैष्णे हैं. और हर प्रैष्णे की एक अन्पने ख़ramos हैं. Question number 7. Question number 8. Question number 9. Question number 9 में आप मंजुषा में इन शब्दों का यूज़ आप कर सकते हैं. And question number 10. Section D. यानि कि खंड घर लेखते हैं, question number 11, ये गर्ध्यान शे से पढ़कर आपको नीचे दिये गए प्रश्न गत्तर लिखना होगा, इसके पहला खंड, दूसरा खंड, और ये तीसरा खंड, तीसरे खंड में विकल्प, भविकल्प ये प्रश्न है, इसमें, multiple choices question है, और ये एक ख, ग, and ग, चार प्रश्ने हैं, और हर प्रश्ने के आधे-ाधे, यानि कि हाप मार्क मिलेंगे, अब ये इतना ट्यांच है, सना ट्यांच को पढ़कर नीचे दिये गए प्रश्न गत्तर लिखना होगा, इसमें भी तीन खंडे, पैश, फर्स्ट, सेकेंड, और थर्ड, थर थर्टिन, कुश्चर नमर थर्टिन में आपकोमनजुशामन से शब्द लेकर रिट्ट्शान की पूर्ति करनी है, कुश्चर नम्र पॉर्टिन, भूविकल्प है प्रश्ने है, कुश्चर नमबर का ख ग, आप देख सकते हैं, और ये भूविकल्प है तो सही ऑप्शिन आ इस वीडियो को अभी से अभी शेयर करें, कमेंट करें, और लाइक करें, चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया, तो जब सब्सक्राइब कर ले, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंकियो